जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ कैसे पता करें हमारी पूजा माता काली तक पहुँच रही है या किसी प्रेत के पास जारी है। यानी कि कभी कभार दोस्तों ऐसा होता है कि जिस देवी देवता का आप पूजन करते हैं उस देवी देवता तक आपकी पूजा पाठ, आपका भोग प्रसाद नहीं पहुँच पाता है। फिर आपका भोग प्रसाद और पूजा पाठ कहाँ जाता है? आपका भोग प्रसाद पूजा पाठ किसी प्रेत के पास जाता है। यानी कि कोई ऐसी चीज़ होती है आपके घर में जो चीज़ आपका भोग प्रसाद खाती है, ठीक है, और पूजा पाठ भी वो ही स्वीकार करती है। तो ऐसा होता है, गारंटी के साथ ऐसा सभी भक्तों के साथ होता है। कभी कभार ऐसा होता है कि भाई हमारी पूजा पाठ जो है माता काली तक नहीं पहुंच पाती है और केवल ही उनके घर में ही होता है जिनके घर में कोई प्रेत हो, प्रेत बाधा हो, भूत प्रेत की, तो वो ही उन्हीं के घर में ये सब चीज़ होती है। क्योंकि जो प्रेत बाधा जिसके घर में होती है वो उस भोग प्रसाद को खा लेती है और माता काली तक वो नहीं पहुंच पाता। तो अब आपके मन में ये सवाल उठेगा कि माता काली क्या कुछ नहीं करती? माता काली मतलब उस भूत प्रेत को मारती नहीं है क्या? बिल्कुल आप सही सोच रहे हो, माता काली उस भूत प्रेत को इसलिए नहीं मारती है क्योंकि जो वो भूत प्रेत होते हैं वो माता काली के साथ ही चलते हैं, माता काली की सेवा में विराजमान रहते हैं। और माता काली इस वजह से भी नहीं मारती कि चल किसी ने खाया तो अपना पेट भरने के लिए खाया, मतलब जैसे हम हैं, ठीक है, हम किसी गरीब इंसान को खिलाएंगे तो वो खाना, मान लो कि वो खाना किसी और का है और हमने किसी गरीब इंसान को खिला दिया, ठीक है, तो वो सामने वाला बंदा भी हमें जो सही होगा वो कभी भी हमें यूँ नहीं बोलेगा भाई तूने मेरा खाना क्यों खिला दिया। तो ऐसे ही माता काली है, वो भी तरस खा जाती है सब पर। और वैसे भी माता काली की सेवा में भूत प्रेत चौबीसों घंटे रहते हैं और माता काली इसलिए जल्दी से कुछ नहीं कहती। तो बाकी अब आपको क्या करना है कि आपको माता काली तक आपकी पूजा पाठ पहुँचे और भोग प्रसाद माता काली तक जाए, वो मैं आपको पूरी वीडियो में इसमें बताने वाली हूँ। पर बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो जैसा कि भक्तों आपको बता दूँ, अगर माता काली की पूजा पाठ आप लोग करते हैं, ठीक है, मान लो आप माता काली की पूजा पाठ कर रहे हैं या अन्य किसी भी देवी देवता की कर रहे हैं, तो जो आप भोग प्रसाद अपनी माता के नाम का दे रहे हैं तो वो उन माता तक पहुंच भी रहा है या नहीं भी पहुंच रहा है, आपकी पूजा पाठ माता तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही, तो वो आपकी जो पूजा पाठ होती है, जो भोग प्रसाद होता है, वो माता तक नहीं पहुंचता, वो आपके घर में जो प्रेत होता है या भूत होता है उस तक पहुंच जाता है। उस तक क्यों पहुंच जाता है? क्योंकि आपके घर में मान लो किसी दुश्मन ने आपके घर में कोई प्रेत कर रखा हो, प्रेत बाधा छोड़ रखी हो, भूत प्रेत, तो फिर वो वो ही लेने लग जाता है और माता काली उन्हें कुछ नहीं करती क्योंकि वो माफ़ कर देती, क्योंकि वो सब उन्हीं की सेवा में विराजमान रहते हैं।
तो अब आपको ऐसा क्या करना है जिससे कि आपकी पूजा पाठ माता काली तक जाए, भूत प्रेत तक ना जाए। जो भी भोग प्रसाद चढ़ाए वो माता काली तक जाए, किसी भी भूत प्रेत तक हमारी पूजा पाठ और भोग प्रसाद ना जाए। उसके लिए आप लोगों को माता काली के हर शनिवार के व्रत रखने पड़ेंगे। कितने व्रत? सात शनिवार के आप लोगों को माता काली के व्रत करने पड़ेंगे। और व्रत में आप लोगों को मंत्रों का जाप भी करना पड़ेगा। जैसे कि बीज मंत्र है, मैंने कितने बताए वो कर सकते हैं, या फिर आपका गुरु है तो गुरु से पूछ के किसी भी मंत्र का आप लोग जाप कर सकते हैं। ठीक है, तो ये जाप करेंगे आप व्रत के टाइम, तो ये तभी से मतलब माता काली तक ही आपकी पूजा पड़ जाएगी और माता काली तक ही आपका भोग प्रसाद जाएगा। फिर जो प्रेत है उसे माता काली साइड कर देगी, क्योंकि साइड इसलिए करेगी क्योंकि आप लोग बोल रहे हो, तभी माँ काली उसको साइड करेगी। और आप जो ये व्रत करोगे तो वो उसी के लिए होते हैं कि जैसे कोई भूत प्रेत हमारी पूजा पाठ ले रहा हो, हमारा भोग प्रसाद ले रहा हो, तो उसको हम कैसे दूर करें जिससे कि हमारी पूजा पाठ, हमारा भोग प्रसाद माता काली तक पहुँचे। तो यही एक तरीका है जो मैंने आपको बताया है। सात शनिवार के आपको व्रत रखने हैं और व्रत में आपको सुबह शाम पूजा पाठ करनी होती है। और उसके साथ साथ कोई एक ऐसा मंत्र ले लेना, अलग अलग मंत्र रोज़ आपको जाप नहीं करने, एक ही मंत्र रखना है। सात शनिवार के लिए आप लोगों को एक ही मंत्र का जाप करना पड़ेगा। तो देख लेना फिर आप लोग, अगर जैसे ही मान लो ये आप काम करेंगे जो मैंने आपको बताया है, उसी वक्त से आप लोगों के धीरे धीरे दूसरे तीसरे व्रत में ही आप लोगों की पूजा पाठ और आपका जो भोग प्रसाद है वो माता काली तक पहुँच जाएगा। और जैसे ही माता काली तक पहुँच जाएगा तो माता काली सपने में आपको सब कुछ दिखा देगी कि भाई तेरा जो भोग प्रसाद है मेरे तक पहुँच रहा है, तेरी जो पूजा पाठ है मेरे तक पहुँच रही है। अब वो चाहे आपको किसी भी रूप में आकर दिखा दे, चाहे कन्या रूप में, औरत रूप में, बूढ़ी औरत रूप में, किसी भी रूप में आकर माता काली आप लोगों को ये भी दिखाएगी कि भाई जो भी तेरी पूजा पाठ है, जो तू भोग प्रसाद मुझे चढ़ा रहा है वो मेरे पास पहुँच रहा है। और माता काली के दर्शन भी आपको सपने के माध्यम में होने लगेंगे, जैसे कि मंदिर के दर्शन भी हो सकते हैं, मंदिर का दृश्य दिख सकता है, मूर्ति भी दिख सकती है, फ़ोटो भी दिख सकती है माता काली की। तो समझ जाना कि अब से इसी वक्त से जब से आपने व्रत रखना स्टार्ट करे तब से ही आपकी जो पूजा पाठ है वो माता काली तक पहुंचेगी और उसके साथ साथ जो भी भोग प्रसाद आप चढ़ाएंगे वो भी माता काली तक पहुंचेगा जब आप इस उपाय को करेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को बिल्कुल अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आप सभी की मनोकामनाएं पूरी करे। ओम नमः शिवाय, जय माता की।